नमस्कार, Apurva's Kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ होली स्पेशल एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। होली में हर किसी के घर पे dahi vada तो ज़रूर बनता है। आज हम dahi vade ही बनाएंगे, लेकिन ये इंस्टेंट dahi vada है। इस dahi vade को हम रसगुल्लों के साथ बनाएंगे। रसगुल्ले जो इसमें यूज़ हो रहे हैं ये मैंने मार्केट से मंगाया है। आप चाहें तो घर पर भी रसगुल्लों को बनाकर यूज़ कर सकती हैं। ऐसे ही इंस्टेंट dahi vade की रेसिपी मैंने पहले भी शेयर किया है। आपने अगर ना देखा हो तो मेरे चैनल में जाकर उस रेसिपी को भी देख सकती हैं। आपको मेरी रेसिपीज़ अगर पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस रेसिपी को बनने में बस 10 से 15 मिनट ही लगेंगे। आप इसे घर आए मेहमानों को तुरंत बनाकर खिला सकती हैं। तो आइए देख लेते हैं इस रेसिपी को बनाना कैसे है। इसके लिए सबसे पहले एक बर्तन में मैंने 6 से 7 चम्मच दही ले लिया है। इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहें तो ब्लेंडिंग जार में डालकर भी इसे ब्लेंड कर सकती हैं। मैंने विस्कर की मदद से इसे फेंट लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर इसे फेंटें, क्रीमी टेक्सचर आ जाए तब तक हम इसे फेंटेंगे। थोड़ा सा नमक डालें। नमक डाल देने के बाद अब हम इसे एक और बार अच्छे से फेंट लेंगे। नमक को दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी मैंने 1 चम्मच यूज़ किया है। आप चाहें तो चीनी का पाउडर भी ले सकती हैं। चीनी डाल देने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें। थोड़ा-थोड़ा पानी डालें, बहुत ज़्यादा पानी ना डालें। अब हम इसमें काला नमक डाल देंगे। काला नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से घटा या बढ़ा सकती हैं। काला नमक डाल देने के बाद फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आप देख सकती हैं दही का जो मिक्सचर है ये तैयार है। तो अब हम इसे साइड में रख लेंगे। अब हम दही वड़ों को सर्व कर लेंगे। सर्व करने के लिए मैंने यहाँ 2 मिट्टी के बर्तन ले लिया है। अब हम इसमें जो फेंटा हुआ दही है इसे डाल देंगे। दही डाल देने के बाद यहाँ Rashgulla डाल देना है। रसगुल्लों के रस को थोड़ा सा निचोड़ लें। अब हम बर्तन में रसगुल्लों को डाल देने के बाद ऊपर से फेंटे हुए दही को डाल देंगे। दही से मिठाई को अच्छे से कवर कर लेने के बाद इसमें हम हरी चटनी डाल देंगे। हरी चटनी डाल देने के बाद अब हम इसमें Mithi chutney डाल देंगे। हरी चटनी बनाने के लिए मैंने धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता, नमक आदि, हरी मिर्च और नींबू के रस का यूज़ किया है। दोनों चटनी को डाल देने के बाद इसमें एक एक चुटकी काला नमक डाल दें। काला नमक डाल देने के बाद इसमें हम भुने जीरे का पाउडर डाल देंगे। भुने जीरे का पाउडर डाल देने के बाद इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दें। आप जितना तीखा खाती हैं उस हिसाब से लाल मिर्च पाउडर घटा या बढ़ा सकती हैं। लाल मिर्च पाउडर डाल देने के बाद अब हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। धनिया पाउडर भी मैंने 1 पिंच करके दोनों प्लेट में डाल दिया है। धनिया पाउडर डाल देने के बाद अब हम इसमें Bhujiya डाल देंगे।
Bhujiya डाल देने के बाद अब इसमें हम अनारदाना डाल देंगे। अनारदाना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकती हैं, लेकिन इसे डालने से इसका टेस्ट और इन्हांस करता है। अनारदाना डाल देने के बाद अब हम इसमें Bundi डाल देंगे। Bundi भी थोड़ा सा ही डालें। Bundi डाल देने के बाद अब इसे हम सर्व कर लेंगे। आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा Bundi मैंने दोनों प्लेट में डाल दिया है। चम्मच लगा दें और इसे सर्व कर लें। इंस्टेंट dahi vada रेडी है। मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लग रही हैं ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे क्लिक करके ऑल पे प्रेस कर दें ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। आपके एक कमेंट से हमें और अच्छा काम करने का मोटिवेशन मिलता है। कमेंट ज़रूर करें। अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो कर लें। Thank you, thanks for watching.